नमस्कार साथियों, स्वागत है हमारे अपने YouTube channel sports club official में। Paarl Bullet Park cricket ground में खेले गए साउथ अफ्रीका और भारत के पहले ओडीआई मुकाबलों में भारत को 31 रनों से हार का सामना करना पड़ा। 31 रनों से साउथ अफ्रीका ने इस पहले वनडे मुकाबले में जीत हासिल कर ली है। तीन वनडे मैचों की ये श्रृंखला है, जिसमें पहला वनडे मैच जो है कल पाल बुलेट पार्क इस क्रिकेट ग्राउंड पर खेला गया था, साउथ अफ्रीका के इस खूबसूरत मैदान पर, और वहाँ पे भारत ने जो है हार का सामना करना पड़ा भारतीय टीम को। साउथ अफ्रीका ने 31 रनों से भारत को मात दे दी है और पहले ही ओडीआई मुकाबले में मैच जीतकर अब कॉन्फिडेंस जो है वो बढ़ गया होगा साउथ अफ्रीकाई टीम का। तो दूसरे मुकाबले में जो है जो कल खेला जाना है दूसरा मुकाबला वनडे मुकाबला, उसमें अब साउथ अफ्रीका अच्छे कॉन्फिडेंस के साथ उतरेगी, लेकिन भारतीय टीम थोड़ी सी निराश और शर्मनाक प्रदर्शन से जो है अब जो है दूसरा मुकाबला खेलने उतरेगी। तो वहाँ पे कॉन्फिडेंस लेवल जो है साउथ अफ्रीका का हाई में हाई लेवल होगा कॉन्फिडेंस, लेकिन जो है भारतीय टीम का कॉन्फिडेंस जो है वो अब गिरा होगा। तो अब देखना होगा किस तरीके से खेलती है भारतीय टीम दूसरे इस वनडे मुकाबले में। तो कल दूसरा वनडे मुकाबला खेला जाना है, तो इसमें स्कोर कार्ड देख लेते हैं। यहाँ पर टॉस जीता था साउथ अफ्रीका ने और पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया था। पहले बल्लेबाजी करते हुए 50 ओवर में चार विकेट के नुकसान पर दो सौ छियानवे रन बना दिए थे साउथ अफ्रीका ने। और जो है रासिबेल रासी वैन डर हुसैन जिन्होंने एक सौ उनतीस रनों की पारी खेली, छियानवे गेंदों का सामना किया। और टेम्बा बवुमा ने भी शानदार पारी खेली। कप्तान जो है साउथ अफ्रीकाई टीम के टेम्बा बवुमा, जिन्होंने भी शतक जड़ दिया, 110 रन बनाए एक गेंदों का सामना करता करते हुए। तो दो शतक हमें देखने को मिले साउथ अफ्रीकाई टीम से, साउथ अफ्रीकाई बल्लेबाज से दो शतक हमें देखने को मिले। वहीं क्विंटन डिकॉक ने 27 रन बनाए, इकतालीस गेंद खेली थी लगभग। तो इनके चलते डिकॉक, टेम्बा बवुमा, रासिविल हुसैन, इनके चलते जो है साउथ अफ्रीकाई टीम ने बड़ा स्कोर खड़ा किया। एक पार स्कोर कहा जाएगा इस मैदान पर, उस Paarl Bullet Park cricket ground पर एक पार स्कोर था दो सौ छियानवे रनों का लक्ष्य। तो इसका पीछा करने उतरी भारतीय टीम महज दो सौ पैंसठ रन पर ही आ, जो है रुक गई भारतीय टीम 50 ओवर में दो सौ पैंसठ रन ही बना सकी आठ विकेट के नुकसान पर। भारतीय टीम की तरफ से विकेट जसप्रीत बुमराह ने दो विकेट्स निकाले, जो उप कप्तान थे, और इसमें कप्तानी की जो भूमिका निभा रहे थे के राहुल थे भारतीय टीम के कप्तान, क्योंकि रोहित शर्मा अवेलेबल नहीं थे। तो जिसके चलते जो है कमान थी के राहुल के कंधों पर थी टीम की कमान। वहीं उप कप्तान थे, जो वाइस कप्तान थे, वो जसप्रीत बुमराह थे। तो दस, जसप्रीत बुमराह ने दस ओवर में अड़तालीस रन देकर दो विकेट हासिल किए। तो वहीं अश्विन को एक सफलता मिली, दस ओवर में तिरपन रन, वहीं दस ओवर में तिरपन रन यूजी चहल ने दिए, हालाँकि विकेट उनको नहीं मिला। उसके अलावा सभी जो गेंदबाज है वो महँगे साबित हुए, शार्दुल ठाकुर हो या फिर भुवनेश्वर कुमार महँगे साबित हुए। और एक वजह जो थी वेंकटेश अय्यर को खिलाया था तो भाई जो गेंदबाजी देनी थी वेंकटेश अय्यर को वो नहीं दी थी। ये भी एक हार की वजह हो सकती है क्योंकि छठा आपके पास गेंदबाज के रूप में विकल्प था और उसको आपने यूज़ नहीं किया, तो ये भी एक हार की वजह हो सकती है क्योंकि सभी गेंदबाज जिस समय महँगे साबित हो रहे थे तो आपको और देना चाहिए था, लेकिन नहीं दिया, तो ये आपकी गलती होती है। यहीं अगले मैच में कप्तानी सुधारना होगा, कप्तान को अपनी कप्तानी सुधारना होगा और टीम मैनेजमेंट को भी थोड़ा ध्यान देना होगा। जो सीनियर टीम खिलाड़ी टीम में है उनको भी थोड़ा सा इस चीज़ पर ध्यान देना होगा, इस चीज़ पर हेल्प करनी होगी क्योंकि के राहुल उतने सीनियर नहीं हैं और उनको उनके कंधे पर कप्तानी का भी बोझ था, तो दबाव में भी दिखे के राहुल कल, बैटिंग भी उनकी फ्लॉक नज़र आई, जल्दी आउट हो गए थे। तो जब बल्लेबाजी करने उतरी भारतीय टीम तो विराट कोहली की शानदार पारी रही थी, इक्यावन रन विराट कोहली ने बनाए। तो तो वहीं शिखर धवन अच्छी वापसी करते हुए नजर आए। शिखर धवन ऐसा लगा ही नहीं कि आ, कहीं बाहर गए थे, कहीं टीम इंडिया से बाहर चल रहे थे, ऐसा लगा ही नहीं। आ, वापसी हुई और उन्होंने अपना वापसी का भी जो है संकेत बहुत अच्छी तरीके से दे दिया। उन्होंने उनासी रनों की शानदार पारी खेली, शतक नहीं बना सके, हालाँकि चौरासी गेंदों में उनासी रनों की शानदार पारी खेली, लेकिन टीम को जीत तक नहीं पहुँचा सके। इन दोनों के आउट हो जाने के बाद टीम मानो एक के बाद एक ताश के पत्तों की तरह विकेट्स गिरते गए और टीम ताश के पत्तों की तरह ढह गई और दो सौ पचास, दो सौ पैंसठ रनों के अंदर ही टीम रुक गई आठ विकेट के नुकसान पर। हालाँकि अंत में शार्दुल ठाकुर की एक शानदार कैन्यू पारी, शानदार कैन्यू खेला था शार्दुल ठाकुर ने, तैंतालीस गेंदों में पचास रन बनाए शार्दुल ठाकुर ने। हालाँकि अपने बल्ले से तो उन्होंने ये संकेत दे दिए कि मैं बल्लेबाजी बहुत अच्छी कर सकता हूँ और फिर से एक बार अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में उन्होंने ओडीआई मुकाबले में पहला अर्धशतक जड़ दिया। तो शार्दुल ठाकुर के बल्ले से हमें अर्धशतक देखने को मिला। वहीं उसके बाद किसी भी बल्लेबाजों ने उनका साथ नहीं दिया। वहीं फिलिकवाया ने दो विकेट लिए और दो विकेट हासिल किए थे।
दस ओवर में चौंसठ रन लुंगी गिडी दो विकेट हासिल किए, तबरेज़ शमशी ने भी दो विकेट हासिल किए, बावन रन दिए थे हालाँकि दस ओवर में। तो दो दो विकेट इन गेंदबाजों को मिले। हालाँकि केशव महाराज ने भी कुछ विकेटें हासिल की थी। एक आध विकेट शायद केशव महाराज को भी मिली। तो आ, कुछ इस प्रकार रही है भारतीय टीम की हार इकतीस रनों से। आ, लेकिन इस हार को जल्दी भुलाना होगा। नहीं दबाव में मैं दबाव महसूस करूँगे करोगे आप। यदि इस हार को जल्द से जल्द भुलाया नहीं गया तो दबाव महसूस करेगी टीम इंडिया। तो इस दबाव को महसूस ना करने के लिए आपको इस हार को जल्द से जल्द भुलाना होगा और आज ही भुलाना होगा। आ, क्योंकि कल मुकाबला है आपका दूसरा ओडीआई मुकाबला कल खेला जाना है। कल की इक्कीस तारीख है इक्कीस तारीख को जो है दूसरा वनडे मुकाबला खेला जाना है। तो जिसके लिए टीम को तैयारी करना होगा। और यहाँ पे साउथ अफ्रीका की टीम में यदि साउथ अफ्रीका में यदि हम देखा जाए तो यूजी चहल को ज़्यादा अनुभव नहीं है साउथ अफ्रीका में खेलने का। वहीं वेंकटेश अय्यर पहली बार खेल रहे हैं। वहीं के राहुल पहली बार कप्तानी कर रहे हैं साउथ अफ्रीका में जाकर। साउथ अफ्रीका में के राहुल को भी अनुभव नहीं है। जसप्रीत बुमराह को हालाँकि अनुभव है थोड़ा, लेकिन के राहुल को अनुभव नहीं है। भुवनेश्वर कुमार भी उतने अनुभव नहीं है साउथ अफ्रीका में। आ, दूसरी तरफ़ यदि हम देखें और आ, देखा जाए तो मिडल ऑर्डर में जो खिलाड़ी खेल रहे हैं ऋषभ पंत, श्रेयस अय्यर, इनको अनुभव नहीं है। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि वार्म अप मैच होने चाहिए, प्रैक्टिस सेशन होने चाहिए, प्रैक्टिस होनी चाहिए। हालाँकि आप आप हो अपने होम टीम के आ, कुछ प्लेयर्स को बुलाइए, उनके साथ प्रैक्टिस कीजिए साउथ अफ्रीका में। ऐसे आप विदेश पे जाते हो जहाँ पर आपको अनुभव ना हो, जहाँ पर आपके आ, आप उन आ, उनकी पिच का आपको अनुभव ना हो बिल्कुल भी, तो आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। अपनी टीम होम टीम को बुलाइए, वहाँ पे दस दस ग्यारह ग्यारह प्लेयर्स लीजिए और प्रैक्टिस कीजिए। ये भी हार की वजह हो सकती है क्योंकि आपको अनुभव नहीं है आपके प्लेयर्स, इसलिए ऐसे में ऐसे बड़े मुकाबलों में अनुभव का होना बहुत ज़रूरी होता है, एक्सपीरियंस होना बहुत ज़रूरी होता है आपके पास। यदि समझ लो कल के मुकाबले में या फिर आ, जो अभी पिछला मुकाबला गुजर गया उसमें यदि हार्दिक पांड्या होते वेंकटेश अय्यर की जगह तो शायद गेम को पढ़ते, गेम को थोड़ा सा डीपली जाते, आ, थोड़ा सा समझते, लेकिन वेंकटेश अय्यर को अनुभव नहीं है तो आ, थोड़ा सा कभी-कभी ऐसा भी करते जाइए कि जब युवा खिलाड़ी आता है थोड़ा सा उनके ऊपर भेजने की कोशिश करते जाइए। कभी-कभी अब टॉप के खिलाड़ी तो चल गए विराट कोहली, शिखर धवन, लेकिन चार नंबर पे कम से कम वेंकटेश अय्यर को ट्राई करना होना ट्राई करना चाहिए था।
ऋषभ पंत भी हालाँकि थोड़े से कल चले नहीं उतना, इनएक्सपीरियंस साबित हुए। इनएक्सपीरियंस का ये नतीजा होता है। तो एक्सपीरियंस नहीं हो तो फिर यही नतीजा होता है कि आपको थोड़ा सा कभी-कभी बल्लेबाजी में भी फेरबदल करना होता है। तो बल्लेबाजी भी ज़रूरी है कि हम नंबर से ही बल्लेबाजी को आ, जो है आँखें नंबर से ही बल्लेबाजी को आप भिजाते जाएँगे, लेकिन कभी-कभी बल्लेबाजी को भी आपको बदलना होता है। कभी-कभी बल्लेबाजी को फेरबदल कीजिए, गेंदबाजी में फेरबदल करते जाइए। कप्तानी आपको सिचुएशन के हिसाब से कप्तानी को चेंज करना होता है, सिचुएशन के हिसाब से आपको कप्तानी अपनी दिखानी होती है। तो यही कप्तान की एक अगली परीक्षा हो गई, के राहुल की यही अगली परीक्षा हो गई कि किस तरीके से आप दूसरे वनडे मुकाबले में अपनी टीम सिलेक्ट करते हैं, अपनी टीम को उतारते हैं। टीम हालाँकि अच्छी, जो 11 प्लेयर्स सिलेक्ट किए हैं वो बहुत बढ़िया है, लेकिन इसको जो है फेरबदल सिचुएशन के हिसाब से जो मैंने कहा फेरबदल करना बहुत ज़रूरी होता है। सिचुएशन के हिसाब से इस टीम को ढालना बहुत ज़रूरी होता है। टीम को किस तरीके से चलाना, जिस तरीके से महेंद्र सिंह धोनी चलाते थे टीम को किसी भी सिचुएशन में, उनको उनको बस सिचुएशन की देरी थी। जिस भी सिचुएशन में उन्हें कप्तानी करने का मौका दिया जाए या फिर उस सिचुएशन में टीम को हैंडल करने का मौका दिया जाए, वो टीम को बहुत अच्छी तरीके से हैंडल करते थे। मुंबई इंडियंस के पास देखो इतने कौन से बड़े-बड़े खिलाड़ी थे आ, पहले, हालाँकि अभी तो है लेकिन पहले उतने नहीं थे, लेकिन रोहित शर्मा ने उन्हें हैंडल किया। लेकिन ऐसी ही कंडीशन होती है जो आपको आ, उस कंडीशन में निखरना पड़ता है। बिखर जाएँगे तो मुश्किलें हो जाएँगी, निखरना होता है ऐसी कंडीशन में। तो आप कंडीशन के हिसाब से, सिचुएशन के हिसाब से आपको चलना होता है, तो चलिए, और फिर आपको एक ना एक दिन जीत ज़रूर हासिल होगी, तो जीत का रिज़ल्ट ज़रूर मिलेगा आपको। तो यही कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। तो चलिए, शुक्रिया सभी का इस वीडियो को देखने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया। और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो यदि तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन को ऑल से सेट कर लीजिएगा। यदि आपकी कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लीजिएगा। धन्यवाद।